अपने फिल्म डकैत टू के मुहूर्त पर पवन सिंह ने बेबाकी से इंटरव्यू दिया और ये बेबाकी पवन सिंह की हमेशा भा जाती है। हमेशा इसलिए कहेंगे क्योंकि पवन सिंह जब इस तरह के इंटरव्यू देते हैं तो बड़ी बेबाकी से, बड़ी ही साफ गोई से, या यूं कह लें कि बड़े ही साफ दिल से अपनी बातों को रखते हैं, अपने पक्ष को रखते हैं। इस बार पवन सिंह का ये अंदाज़ उनके फैंस को इसलिए भा रहा है क्योंकि अपने प्रीवियस लाइफ में पवन सिंह काफ़ी ट्रोल हुए थे और अब पवन सिंह की वाहवाही भी इसलिए हो रही है कि अपनी बात को उन्होंने बड़ी बखूबी तरीके से रखा है कि क्या होली सभी के लिए है, मेरे लिए नहीं है। वैसे आपको बता दें कि जो धमाका पवन सिंह कर सकते हैं शायद ही कोई कर सकता है। हाँ, पिछले दिनों वो ट्रोल भी हुए, लेकिन आपको बता दें कि होली बीते हफ्ता भर हो चुका है और हफ्ते भर बाद भी पवन सिंह का गाना लगातार ट्रेंडिंग नंबर वन पर बना हुआ है। फलाना बो फरार बनी। हाँ, यूट्यूब की म्यूज़िक सेशन में आज भी पवन सिंह का गाना नंबर वन पर ट्रेंड कर रहा है और ये बहुत ही गर्व की बात है। काफ़ी लंबे समय से पवन सिंह का ये गाना ट्रेंड कर रहा है और ये एक तरह का रिकॉर्ड ही है कि होली बीत चुकी है, फिर भी होली के एक हफ्ते बाद भी पवन सिंह का गाना ट्रेंड कर रहा है। लोग इससे काफ़ी पसंद कर रहे हैं और पसंद करने भी चाहिए। बहुत ही खूबसूरत गाना है और स्मृति सिन्हा के साथ पवन सिंह का ये गाना लोगों को रास आ रहा है। 11 मिलियन व्यूज़ के साथ ये बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। जो लोग ये कह रहे थे कि पवन सिंह इस बार ट्रेंडिंग में नहीं बने रहे, उनके लिए भाई बहुत बड़ा सबक कि पवन सिंह का एक ही गाना काफ़ी समय से ट्रेंडिंग में बना हुआ है और ये एक रिकॉर्ड है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।